maharashtra में चुनाव को लेकर कांग्रेस ने बड़ा दांव चला है, जिसकी कार्ड बीजेपी या एनडीए के पास नहीं है। मुसलमान वोटर्स इतनी तादाद में है कि एकजुट होकर किसी के पक्ष में झुक जाए तो चुनाव पलट सकते हैं। माना जाता है कि लोकसभा चुनाव में मुसलमान वोटर्स के झुकाव से ही इंडिया गठबंधन की झोली में 30 से ज्यादा सीटें भर गई। इसके बावजूद कांग्रेस, उद्धव ठाकरे, शरद पवार में से किसी ने भी किसी मुसलमान को टिकट नहीं दिया था। मुसलमान वोटर्स को लुभाए रखने के लिए कांग्रेस ने आउट ऑफ द टर्न बड़ा फैसला किया है। maharashtra कांग्रेस के दो मुसलमान नेताओं को बड़ा प्रमोशन मिला है। नसीम खान और मुजफ्फर अहमद का पार्टी में ओहदा बढ़ गया है। नसीम खान को कांग्रेस कार्य समिति में विशेष आमंत्रित सदस्य बनाकर प्रमोशन दिया है, तो वहीं मुजफ्फर हुसैन को maharashtra कांग्रेस का कार्यकारी अध्यक्ष बनाया है। ए आर अंतुले के बाद नसीम खान maharashtra के दूसरे मुसलमान नेता है जिन्हें सीडब्ल्यूसी में जगह मिली है। नसीम खान को तब शामिल किया गया है जबकि सीडब्ल्यूसी के लिए कोई भर्ती अभियान नहीं चल रहा है। maharashtra से बाला साहेब थोराट नियमित सदस्य बनाए गए हैं। दोनों नेताओं को प्रमोशन देकर कांग्रेस ने उस भूल को सुधारने की कोशिश की है जो जाने अनजाने लोकसभा चुनाव में हुई थी। कांग्रेस के भीतर से आरोप लगे थे कि पार्टी को मुसलमान के वोट तो चाहिए लेकिन मुसलमानों को टिकट नहीं देना है। इस दोनों प्रमोशन से maharashtra के 12% मुसलमानों को मैसेज है कि कांग्रेस ही उनके साथ है। विधानसभा चुनाव में ठीक-ठाक नंबर में मुसलमानों को टिकट मिल सकता है। कहा जा रहा है कि नसीम खान को राहुल गांधी ने चुना है। उन्हें लोकसभा चुनाव के दौरान जताई उस नाराजगी का फल मिला जो कांग्रेस के लिए सबक बना। चुनाव के समय नसीम खान ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को चिट्ठी लिखकर नाराजगी जताई थी कि महाविकास अघाड़ी ने 48 में से किसी सीट पर किसी मुसलमान को टिकट नहीं दिया। नॉर्थ सेंट्रल मुंबई सीट पर नसीम खान को भी दावेदारी खारिज होने पर वो फट पड़े थे। कहने लगे कि कांग्रेस को मुसलमान वोट चाहिए लेकिन उम्मीदवार नहीं। नसीम खान इतने नाराज हुए कि कैंपेन कमेटी से बाहर हो गए। राहुल गांधी तक नाराजगी की शिकायत पहुंची तो उन्होंने पुणे की रैली में नसीम खान से अलग से मुलाकात करके समझाया था। समझा बुझाकर 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट में शामिल कराया गया। नसीम खान मुंबई कांग्रेस के पुराने नेता हैं, maharashtra कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हैं। 1999 से 4 बार कुर्ला से वो चुनाव जीते हैं। विधायक का चुनाव जीतकर अघाड़ी सरकार में गृह राज्य मंत्री बनाए गए थे। maharashtra में पहली बार किसी मुसलमान को गृह मंत्रालय में मंत्री बनाया गया था। नसीम खान को मुंबई से सीधे दिल्ली बुलाकर सारी नाराजगी दूर कर दी। अब विधानसभा चुनाव के लिए टिकट बांटने पर पता चलेगा कि नसीम खान की शिकायत को कांग्रेस और अघाड़ी ने कितनी गंभीरता से लिया है।
नसीम खान और मुजफ्फर हुसैन को प्रमोशन की एक वजह लोकसभा चुनाव का ट्रेंड भी है। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस, उद्धव ठाकरे, शरद पवार के अलायंस ने बीजेपी को हराकर 30 से ज्यादा सीटें जीती थी। 2019 के मुकाबले 2024 में पूरा चुनाव पलट गया। चुनाव बाद के एनालिसिस में निकलकर आया कि अघाड़ी को जिताने में मुसलमान वोटर्स ने जमकर साथ दिया है। लोकसभा चुनाव में कोल्हापुर की लोकसभा सीट कांग्रेस ने जीती थी। चुनाव होते ही 14 जुलाई को कोल्हापुर में सांप्रदायिक घटना हो गई। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक 14 जुलाई को कोल्हापुर की सांप्रदायिक घटना के बाद AIMIM ने मराठवाड़ा में ये बात फैलानी शुरू की थी कि वोट मिलने के बाद भी कांग्रेस मुसलमानों के खिलाफ हिंसा पर कंट्रोल करने में नाकाम रही। उसी डैमेज कंट्रोल के लिए कांग्रेस को लगा कि मुसलमानों को आगे करने से फायदा हो सकता है। कांग्रेस के लिए इस बार कुछ नया करना जरूरी था। 2019 में कांग्रेस ने मुंबई की चार ऐसी सीटें जीती थी जहां तीन सीटों पर मुसलमान उम्मीदवार थे। इस बार स्थिति अलग है। पहले मुंबई कांग्रेस के बड़े मुसलमान फैज बाबा सिद्दीकी कांग्रेस से गए, अब उनके विधायक बेटे जिशान सिद्दीकी ने चुनाव से पहले अजीत पवार की यात्रा शामिल होकर डंका पीट दिया कि अब कांग्रेस में दिन पूरे हुए। चुनाव आयोग ने हरियाणा, जम्मू कश्मीर में विधानसभा का चुनाव करा दिया। जिस सबसे बड़े राज्य maharashtra में चुनाव का इंतजार था, वहां चुनाव होते होते रह गया। अगर चुनाव टलने का फायदा बीजेपी को मिलेगा तो कांग्रेस और उसके सहयोगी भी कहीं पीछे रहने वाले हैं। अब ऐसे में देखना बनता है कि जब आने वाले वक्त में चुनाव होंगे तो सत्ता पलटने के बाद क्या सत्ता पलटती है, सत्ता नहीं पलटती है। बाकी आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। शुक्रिया।